हेलो मेंबर्स, अब देखो हम लोग बात करने वाले हैं सर कल मार्केट कैसा रह सकता है, कल क्या मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यू आ सकती है या फिर रिकवर करेगा। एंड देखो बहुत सारे व्यूअर्स की क्वेरी है, आ, सभी के वन बाय वन कवर करने की जरूर कोशिश करूंगा और thank you so much. Okay, देखो सीरियस नोट पे मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो बनाया था, यहाँ पे मैंने क्लियर बोला था कि बाजार में मुझे और प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देती है, तो ज्यादा पैनिक मत कीजिएगा। अब जो होने वाला है वो तो होगा, ठीक है। मान लो मैं बोलूंगा तो वैसा तो नहीं होगा, कभी-कभी होता है कि मैं जो अनुमान करता हूं वो शायद वर्स्ट सिनेरियो होता है, ठीक है। तो एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो हमेशा वर्स्ट पकड़ के चलेगा कि मान लो वर्स्ट हुआ तो क्या हो सकता है। अगर आप वर्स्ट में प्रिपेयर होगे तो अपना बेस्ट फ्यूचर में दे सकते हैं, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। एक बैकअप प्लान होना चाहिए, बैकअप प्लान नहीं होगा आप फंस सकते हैं, ये बात ध्यान में जरूर रखिएगा, क्लियर। अब मुद्दा आता है कि सर अभी मार्केट कहां पे जाएगा, मार्केट में क्या होने वाला है। तो देखो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट में अभी वीकनेस है। आज NIFTY ने इंपॉर्टेंट लेवल तोड़ दिया है बाईस, अ, ट्वेंटी टू थाउजेंड का, उसके नीचे क्लोजिंग दी है। अब कल हो सकता है मार्केट एक पॉज कैंडल बने, क्यों? क्योंकि परसों इंपॉर्टेंट पॉलिसी है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कल थोड़ा सा पुल बैक कर ले। तो मैंने यहाँ पे जो बोला है ना कि सर यहाँ पे, अ, अभी वर्स्ट बाकी है, तो ऐसा मत समझेगा कि भाई कल पुल बैक करेगा तो वर्स्ट चला गया, ठीक है, ऐसा मत सोचेगा, क्योंकि अभी रिसेंटली जो पुल बैक आया था उसमें ज्यादातर यहाँ पे तो फॉल हो चुका है, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में कल पुल बैक क्यों आएगा, क्योंकि मुझे लगता है यहाँ पे एक बोलते हैं ना पॉलिसी के पहले, यूएस की पॉलिसी के पहले एक छोटा सा शायद डेड कैट बाउंस हो सकते हैं, छोटा सा। अगर पॉलिसी में नेगेटिव आया तो सबको लेके ट्रैप कर सकते हैं, इसकी वजह से छोटा सा बाउंस आएगा, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। अगर फॉल कर भी गया कल तो मार्केट में मुझे लगता है कि पॉज कैंडल बननी चाहिए। नीचे सपोर्ट NIFTY का twenty seven thou-, अ, twenty one thousand seven fifty का है, तो मुझे नहीं लगता कल ज्यादा फॉल आना चाहिए, स्मॉल फॉल हो सकता है मैक्सिमम, एक छोटी रेंज में आपको 100 से सवा सौ पॉइंट के मार्केट रेंज में दिखाई दे सकती है। अगर बात करें चाहे एफआई की, तो एफआई ने आज खरीदारी की है, उसका रीजन मैं क्लियर कट यहाँ पे आज की एक वीडियो में बता चुका हूं, जाके डिटेल में देखिएगा, ये बहुत काम का वीडियो है, ठीक है। मैंने यहाँ पे स्क्रीनर भी जो मेरा था ना उसमें भी कुछ डिटेल अपडेट किया, आप जाके चेकआउट जरूर कर सकते हैं, ठीक है। ये काम का वीडियो, ये मिस मत कीजिएगा। ओके, अगला पॉइंट आ जाता है, देखो दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज कवर कर देता है फटाफट आज। हालांकि मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था लेकिन सम माइक इश्यूज की वजह से मेरा वीडियो प्योर रिकॉर्ड नहीं हुआ था, तो आज एक वीडियो स्किप करेंगे, सिर्फ दो शायद वीडियो होंगे, अगर टाइम मिले तो तीसरा कर देंगे, ठीक है। शॉर्ट एंड सिंपल में आज सबसे इंपॉर्टेंट पहली न्यूज है औरोबिंदो फार्मा। देखो इनको यहाँ पे एक, अ, ड्रग का अप्रूवल मिलता हुआ दिखाई दिया है, पॉजिटिव है। साइज आप देखोगे यहाँ पे 44.5 मिलियन यूएस डॉलर्स की है। पॉइंट ये आ जाता है कि सर औरोबिंदो फार्मा कहां तक जाएगा। मान लो न्यूज पॉजिटिव है, ठीक है, हम लोग देखो ये वीडियो हमारा काम का क्यों होता है पार्ट टू, क्योंकि हम लोग डिस्कस ये करते हैं कि पॉइंट क्या है कि अगर फ्रेश बाय करे कि ना करे, और मान लो यहाँ से हमारे पास है तो क्या आगे स्ट्रेटेजी हो सकती है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में सुन लो, मार्केट में मुझे लगता है औरोबिंदो फार्मा के अंदर बड़े प्लेयर्स ने प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर दिया है। यस, आपको लगेगा मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, लेकिन बड़े प्लेयर्स ने मुझे लगता है प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर दिया है। एंड लास्ट टाइम भी ऐसा ही हुआ था। देखो समझो, लास्ट टाइम आप यहाँ पे देखोगे तो मल्टी ईयर रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था, उसके बाद कंटिन्यू भी किया था, लेकिन वापस ब्रेकडाउन हो गया। तो इसको देखो, फार्मा स्टॉक को आप आप पकड़ के बैठोगे कि सर मैं ये ब्रेकआउट करेगा तो मैं मतलब अच्छा रिटर्न मुझे देगा, ऐसा मत समझिएगा, ठीक है। सीरियस नोट पे आपको ध्यान में ये रखने के steel sector and pharma sector, उसमें टेक्निकल चार्ट ज्यादा फोकस में मत रखिएगा, ठीक है। स्पेशली औरोबिंदो फार्मा, सन फार्मा, ऐसे स्टॉक में तो आपको टेक्निकल दिखना ही नहीं है, ठीक है। आप फंसोगे सीरियस नोट पे, अगर विश्वास नहीं है तो आप एंट्री करके चेकआउट कर लेना, छह महीने के बाद, सात महीने के बाद आपको ये स्टॉक 800 के या साढ़े आठ सौ पे मिलेगा, ओके। तो अभी के लिए स्टॉक में न्यूज पॉजिटिव में भी पुल बैक है, लेकिन आप फंस सकते हैं, थोड़ा सा केयरफुल रहेगा स्टॉक के। एनटीपीसी, एनटीपीसी अगर बात करने जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक 15 बिलियन रुपीस का यहाँ पे एनसीडी इश्यूज होता हुआ दिखाई दिया है 7.8, 7.48% से दो साल के लिए एनसीडी। ये जनरली क्या होता है कि बोलते हैं ना एक छोटी मोटी लोन लेने की कोशिश करते हैं, तो ये होता रहता है इनके लिए, इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप फाइनेंशियल मार्केट में हैं तो एफडी हो जाता है, आप लोन लेते हैं, private loan, personal loan, unsecure, secure loan, उसके अलावा भी कुछ होता है, ठीक है। वो कंपनी की भाषा में आप एनसीडी बोल सकते हैं। क्लियर, बॉन्ड्स जारी करना, ओएफएस लाना, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो ये न्यूज आप बोल, आप ऐसे नहीं बोल सकते ये न्यूज पॉजिटिव है नेगेटिव है। हाँ, कंपनी फंड जुटा रही है, इसका मीनिंग कंपनी को कुछ करना है, फंड को यूज करना है। तो आप क्या ध्यान में रख सकते हैं कि स्टॉक में मोमेंटम तो अच्छी है लेकिन ओवरबॉट हो चुका है। अब यहां से एक प्रॉफिट बुकिंग का सिनेरियो मुझे दिखाई देता है। तो फर्स्ट स्टॉक जो आपको प्रॉफिट बुकिंग करना सोचना है वो है एनटीपीसी, ठीक है। फर्स्ट स्टॉक प्रॉफिट बुकिंग आपको जो सोचना है वो एनटीपीसी है। एनटीपीसी में यहां से एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी और स्टॉक यहां से जाएगा 280, 240। अब ऐसा मत सोचिएगा ये मार्च मंथ में जाएगा, अप्रैल मंथ में जाएगा, लेकिन स्लो एंड स्टेडीली जाएगा, ठीक है, स्लो एंड स्टेडीली। जैसे कि 2011 के अंदर स्टॉक 200 का था, 2015 के अंदर स्लो एंड स्टेडीली स्टॉक यहाँ पे 100 के नीचे आ चुका था। तो ये बोलते हैं स्लो एंड स्टेडीली फॉल, ठीक है। आपको पता भी नहीं चलेगा ये स्टॉक कब गिर गया, क्लियर। तो इसको बोलते हैं स्लो एंड स्टेडी फॉल। ऐसा स्टॉक में अभी के लिए एंट्री करना रिस्की है, फंस सकते हैं, थोड़ा सा केयरफुल रहना। यहां से मुझे प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देती है। अदानी एंटरप्राइज, ओके, अब ध्यान से सुनेगा, अदानी एंटरप्राइज क्या कर रहा है जिनको नहीं पता है, अदानी ग्रीन के अंदर यहाँ पे इनकी पेरेंट फर्म का एक स्टेक था, पेरेंट फर्म का नाम है Adani trading services LLP, okay, और वो कन्वर्ट होके यहाँ पे इसको दे दिया है, किसको दे दिया है, अदानी ट्रेडकॉम को दे दिया है, यानी कि एक स्टेक ट्रांसफर हुए हैं, ठीक है। आप ऐसा नहीं बोल सकते भाई अदानी ने खरीदा है, नहीं, ये ट्रांसफर हुआ है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखो यहाँ पे कि अदानी इंटरप्राइज की सब्सिडरी है अदानी ट्रेडकॉम, वो उसने एक्वायर किया है रिमेनिंग 49% का स्टेक अदानी ग्रीन के अंदर। कहां से एक्वायर किया है? तो कि Adani transmission service trading service से एक्वायर किया है। ये देखो एक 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 आप बोल सकते हैं कि सीए की लैंग्वेज है, ठीक है। मान लो यहाँ पे मेरी प्रोपराइटरशिप है या मेरी एलएलपी है, ठीक है, मैं उसको कन्वर्ट करना चाहूंगा प्राइवेट लिमिटेड के, तो मैं क्या करूंगा, अपना स्टेक कन्वर्ट करके फॉरवर्ड कर दूंगा प्राइवेट लिमिटेड के अंदर। तो ये एक एक टाइप का स्टेक कन्वर्जन है, ठीक है। ये किसी ने एक्वायर नहीं किया, अब ऐसा सोचिएगा मत किसी ने एक्वायर किया है। हालांकि अगर पूछो सर अदानी में क्या हो सकता है, अभी कोई अपडेट है क्या, ठीक है, तो मैंने जैसे कि आपको बोला था कि वो न्यूज फेक थी, I am sure याद होगा आप लोगों को, ठीक है, जो अदानी को बोल रहे थे ना कि अदानी पे कुछ जांच चल रही है वगैरह वगैरह, वो न्यूज अदानी ने खुद क्लियर की है। आज के दिन के अंदर न्यूज आ चुकी है, अदानी ने क्लियर बोला भाई ये न्यूज फेक है और ऐसा कोई भी जांच हम पे होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। क्लियर। और आप देखोगे अदानी स्टॉक आज ऊपर के लेवल से फॉल किया, हालांकि ये कल ही आ चुका था, मुझे तो पहले से पता था ये फेक न्यूज है। ऐसा देखो ब्लूमबर्ग तो हमेशा फेक न्यूज फैलाता रहता है, मुझे कितना गुस्सा आ रहा है पता नहीं क्या बोल सकते हैं उसको, ठीक है, अभी कुछ कर नहीं सकते। आज प्रॉफिट बुकिंग adani group में थोड़ी सी वापस आ चुकी है। अब इसको प्रॉफिट बुकिंग मत सोचिएगा, थोड़ा सा हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग है। अदानी ग्रीन एक बार देख लेते हैं, अदानी ग्रीन में कहां मोमेंटम है, सी अदानी ग्रीन आज उसमें भी प्रॉफिट बुकिंग है। तो ये अब ये समझो अभी के लिए रेंज में आ चुका है स्टॉक। शॉर्ट टर्म के लिए जब तक मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग है तब तक ये थोड़ा टाइम पास करेगा ये स्टॉक करंट रेंज के अंदर, ठीक है। रेंज कितनी है तो कि अभी जो रिसेंटली स्विंग मारा वो लो एंड अभी जो रिसेंटली टॉप मारा है, ठीक है, वो यहाँ पे हाई, वो आपकी एक रेंज बन जाती है जो है 3350 की, ठीक है, टॉप से और बॉटम की है 2860 की। तो ये सेम रेंज में अभी शॉर्ट टर्म के लिए मार्केट में घूम सकते हैं अदानी स्टॉक्स, सभी अदानी स्टॉक्स। TATA MOTORS के लिए नेगेटिव न्यूज है कि TATA MOTORS ने जैन जैगुआर लैंड रोवर ने अपने व्हीकल से उसको रिकॉल किया, वापस बुलाया, यानी कि ठीक है कि भाई कुछ गड़बड़ियां होती है व्हीकल में तो वो वापस बुला लेता है, भाई मैं व्हीकल को ठीक करके वापस मार्केट में भेजूंगा ताकि अपना नाम खराब ना हो, ठीक है। मार्केट में कभी-कभी व्हीकल्स खराब पहुंच जाते हैं, जल्दबाजी के अंदर लॉन्च कर देते हैं, लेकिन बाद में स्टॉक में गिरावट आ सकती है अगर नाम खराब हुआ तो। तो अभी सर क्या हो सकता है, स्टॉक ने सपोर्ट बना लिया है? नहीं मेरे भाई, स्टॉक ने कोई सपोर्ट नहीं बनाया। स्टॉक का सपोर्ट है 900, उसका क्या उसका फादर भी आएगा, लेकिन वहां पे सपोर्ट लेके बाउंस करेगा उसका फादर भी, ठीक है। लेकिन वो हल्का सा बाउंस होगा, हम लोग वेट करेंगे। अगर मार्केट में डीप बड़ा आता है तो मुझे ये स्टॉक 800 पे मिलता है तो मैं ये स्टॉक सबसे पहले कूद के लेने की सोच रहा हूं, ठीक है। आपको सोचना है, सोच सकते हैं, इसको जरूर रडार पे रखिएगा, ये 800 आ सकता है, ठीक है। अब मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कल ही आएगा मार्च मंथ के, नहीं, लेकिन टाइम लेके आएगा। क्लियर हो गया। तो शॉर्ट एंड सिंपल में स्टॉक के लिए नेगेटिव न्यूज है, स्टॉक में शायद और फॉल आ सकता है। JBM ऑटो, JBM ऑटो यहाँ पे स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया क्योंकि 7,500 करोड़ का इनको ऑर्डर्स मिलता हुआ दिखाई दिया है। तो JBM ऑटो एक बार देख लेते कहां पे है स्टॉक। सी स्टॉक ऊपर तो जरूर गया था स्टॉक, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, फॉल कर गया।
देखो शॉर्ट एंड सिंपल में Olectra green tech and JBM auto, ये स्टॉक में अगर प्रॉफिट है तो प्रॉफिट बुक करने का सोचना, क्योंकि जिस तरह से जब भी ये स्टॉक गिरेंगे ना बहुत फट के गिरने वाले हैं। स्टॉक देखते ही देखते पचास परसेंट गिर जाएगा, लेकिन आप पैनिक हो जाओगे, पागल हो जाओगे। ठीक है, ऐसा बीच में हुआ था ना, सोलह सौ पे गया था स्टॉक, सीधा ग्यारह सौ पे आ चुका था, बहुत सारे पैनिक हो चुके थे। अब यहाँ पे किसी ने आपको बोला होगा कि भाई होल्ड करो, होल्ड करो लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, उसके बाद स्टॉक चौबीस सौ पे गया, आप बोलोगे सर वो बंदा तो सही है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने बोला और मैं यहाँ पे प्रॉफिट में आ गया। ठीक है, तो इतना ध्यान में रखिएगा, देखो लॉस हो तो लॉस कभी कभी बुक नहीं करना चाहिए, आप एवरेज करके अच्छे लेवल पे एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन मुद्दा क्या है कि लॉन्ग टर्म होल्ड करना वो सस्टेन करेगा कि नहीं वो पता है आपको। ठीक है, वो पता है आप लोगों को, क्योंकि देखो एक बेस्ट एग्जांपल है आईओएलसीपी जैसे stock, one of the best ever stock share market का, लेकिन स्टॉक लाइफ टाइम हाई से कहां पे गिरा है। ठीक है, मैं इसका मंथली चार्ट पे यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, जस्ट लोड ले रहा है यहाँ पे सी, आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक गया था साढ़े आठ सौ के ऊपर 2020 के अंदर और आज है 2024, चार साल हो चुके हैं। अब इनको पूछिएगा कि लॉन्ग टर्म का मीनिंग क्या होता है। चार साल हो चुका है, अगर किसी ने मान लो 800 पे एंट्री की होती, 700 पे एंट्री की होती या 600 पे एंट्री की होती, उनको पूछिएगा लॉन्ग टर्म क्या होता है। ठीक है, लॉन्ग टर्म यानी कि एक साल, दो साल, चार साल, छह साल, आठ साल, दस साल कितना होता है। तो एक बात ध्यान में रखिएगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म सोच रहे हैं तो स्टॉक में जब बुल रैली आती है ना, ठीक है, तो उसके बाद बैड रैली भी आती है, जैसे कि हम लोगों ने mid cap and small cap में देखा था। और जब ये गिरेंगे ना तब आपको रोने वाला, मतलब बोलते हैं ना यहाँ पे बचाने वाला कोई नहीं होगा। तो मेरी एक स्ट्रेटेजी यूज कीजिएगा, ध्यान से सुनिए, मेरी एक आखिरी स्ट्रेटेजी यूज कीजिएगा कि स्टॉक में अगर आपको सौ परसेंट का प्रॉफिट दिखाई देता है, पचास पचास परसेंट निकाल दो, पचास क्वांटिटी निकाल दो। ठीक है, मान लो आपका एक लाख दो लाख हो जाता है तो दो में से एक लाख वापस निकाल दो आपकी मूल इन्वेस्टमेंट वैल्यू। उसके बाद वापस जो पेंडिंग अमाउंट एक लाख पड़ा हुआ है, ठीक है, प्रॉफिट का, अगर वो वापस स्टॉक डबल हो जाता है करंट टाइम से, ठीक है, तो वापस आप एक लाख फर्दर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा ऐसा करोगे आप बार बार, जैसे स्टॉक डबल होगा आपने आधा निकाल दिया, स्टॉक डबल हुआ आपने आधा निकाल दिया, तो ये स्ट्रेटेजी आपको फ्यूचर में लॉस से बचा सकती है। ठीक है, आप लॉन्ग टर्म के लिए फंसोगे नहीं, वरना फंस जाओगे, वो बात ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो JBM ऑटो मुझे रिस्क लगता है, अभी थोड़ा केयरफुल रहेगा JBM auto and Olectra Greentech के अंदर। पीएसयू स्टॉक यहाँ पे ध्यान से सुनेगा, रमेश दमानी यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये पीएसयू स्टॉक आगे और रैली कर सकते हैं फ्यूचर के अंदर, और जो अभी रिसेंट करेक्शन है वो छोटा सा करेक्शन, आपको ज्यादा टेंशन लेना नहीं चाहिए और कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और मार्केट में मुझे लगता है कि पीएसयू स्टॉक में अगर बोले कि भाई रैली और आ सकती है तो मैं शायद थोड़ा बहुत विश्वास करूं, क्योंकि मुझे लगता है कि रेलवे स्टॉक्स, डिफेंस स्टॉक और ऊपर जा सकता है। अगर बात करें पीएसयू बैंक्स की, ठीक है, तो पीएसयू बैंक्स में मुझे लगता है स्टिल एक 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 पुल बैक दिखाई दे सकता है। पुल बैक खत्म होगा उसके बाद हम लोग सोचेंगे, लेकिन एक पुल बैक शायद और दिखाई दे सकता है।
ठीक है। तो हाँ, पीएसयू स्टॉक में शायद रैली रह सकते हैं कुछ दिनों के लिए, मे बी इलेक्शन इलेक्शंस के बाद हो सके। चलिए फटाफट आप लोगों की क्वेरीज कवर कर लेते हैं। सबसे पहली जो क्वेरीज आ रही है वो यहाँ पे थी त्रिवेणी के बारे में, सीजी पावर एंड त्रिवेणी, ठीक है। तो त्रिवेणी यहाँ पे कवर कर लेते हैं, त्रिवेणी टरबाइन। हालांकि देखो त्रिवेणी टरबाइन मैंने आपको बताया था स्टॉक, उसके बाद स्टॉक गिरा था और स्टॉक वापस रिकवर किया आज के दिन के अंदर, ठीक है। एंड स्टॉक देखोगे 500 को आज टेस्ट किया था लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाए। तो वॉल्यूम्स देखो यहाँ पे स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट वॉल्यूम्स के साथ नीचे आया, वापस ब्रेकआउट वॉल्यूम्स के साथ, वापस नीचे आया, वापस ब्रेकआउट वॉल्यूम्स के साथ, ठीक है। तो वॉल्यूम्स है स्टॉक, आप ये समझो कि अभी ये स्विंग ब्रेक नहीं होना चाहिए, जो चार साढ़े चार सौ का स्विंग है ना वो ब्रेक नहीं होना चाहिए और होगा भी नहीं। जनरली जो चांसेस है वो होगा भी नहीं। क्या करेगा, थोड़ा नीचे आएगा, टाइम स्पेंड करेगा और वापस ब्रेकआउट कर लेगा। तो त्रिवेणी स्टिल पॉजिटिव है, इसको रडार पे रखेगा। जो स्टॉक चलने वाले वो तो चल ही गए, ठीक है, काफी कम चलेंगे लेकिन कुछ ना कुछ स्पेसिफिक स्टॉक तो जरूर चलेंगे। तो त्रिवेणी इज पॉजिटिव, जरूर रडार पे रखेगा। एंड अगर बात करेंगे सीजी पावर की तो वो भी एक बार देख लेते हैं। CG power, sir CG power में क्या हो रहा है, इसको होल्ड कर सकते हैं क्या? देखो मैं सीरियस टोन पे बोलूंगा कि मेरी वो स्ट्रेटेजी, जैसे कि अभी मैंने रिसेंटली आपको बोला कि प्रॉफिट डबल हो जाए तो उसको आधा निकाल दो, वापस डबल हो वापस आधा निकाल दो, वो स्ट्रेटेजी यूज करो, क्योंकि मुझे ये क्लियर कट ओवरबोर्ड दिखाई देता है। और 500 पे क्लियर कट रेजिस्टेंस फेस करा है। एक मंथली कैंडल देखोगे तो इसने टॉप पे 4 महीने 5 महीने निकाल दिए। अगर ये गिरेगा ना तो यहां से मतलब आईओएल केमिकल जैसे हाल हो जाएगा। तो केयरफुल क्लियर रहे ना, ऊपर टॉप क्रिएट कर रहा है, टॉप क्रिएट कर रहा है, टॉप क्रिएट कर रहा है। 500 पे क्लियर बड़ा टॉप है, जब तक ये 504 के ऊपर नहीं जाता तब तक कहना मुश्किल है। तो अभी थोड़ा केयरफुल लेना, गिरेगा तो बहुत खतरनाक गिरेगा। और वैसे भी मैंने आपको यह स्टॉक 60 से बताया था। एक सर की क्वेरी थी, सर शुगर स्टॉक्स यानी कि कहां पे गया, ठीक है, बजाज का बायबैक, एनएच, एनएचपीसी, आईआरसीटीसी के बारे में बताए। देखो अभी क्लियर कट साइडवेज है, ठीक है, आपको अभी ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है। एंड uh, कुछ स्टॉक की क्वेरी कहाँ पे गई थी, ठीक है, मैं यहां से कवर कर लेता हूं, मैंने देखा नहीं। शुगर स्टॉक में द्वारिकेश में मुझे पूछा था कि सर द्वारिकेश में क्या हो सकता है। तो देखो शॉर्ट एंड सिंपल में अभी मैंने कुछ रिसेंटली न्यूज सुनी है कि फ्यू पेट्रोल पंप्स के अंदर प्योर इथेनॉल आ चुका है, ठीक है, 100% इथेनॉल, और 100% यानी कि 95% इथेनॉल और 5% पेट्रोल, ऑलमोस्ट अब 100% बोल सकते हैं। तो इथेनॉल कहां से आएगा, वो 95% वाला तो के शुगर कंपनी से, ठीक है। तो शुगर कंपनीज के लिए पॉजिटिव हो सकता है। अभी के लिए सर क्या करना है स्टॉक के अंदर, तो आप ये समझिएगा स्टॉक प्योर साइडवेज है, ये स्टॉक ऐसा लग रहा है बेस बना रहा है और यहां से शायद भागेगा, लेकिन रिजल्ट का वेट करो। ऐसा है अगर आप लॉस में हैं, आपने टॉप से लिया है तो थोड़ा बड़ा एवरेज करने का सोच सकते हैं, जिसमें अभी पैनिक करने की जरूरत नहीं है। एक बेस क्रिएट करा है, यहाँ से भागेगा तो अच्छी मोमेंटम कर सकते हैं, तो वेट एंड वॉच कीजिएगा। एंड अगर ये गिर गया, जस्ट एग्जांपल कुछ हुआ और गिर गया तो स्टॉक का बेस सपोर्ट है फोर्टी एंड सिक्सटी पे, तो यहाँ पे जरूर सोच सकते हैं। क्लियर। अभी के लिए एक छोटा इंस्टॉलमेंट अगर ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। मुझे लगता है शुगर स्टॉक्स में शायद जल्दी रैली आ सकती है। एनफ्यूज सॉल्यूशन करके यहाँ पे सर की क्वेरी थी, ठीक है। आ, सर एस एम स्टॉक कैसा है, अप्लाई कर सकते हैं? डेट टू सब्सक्रिप्शन 39% है, यस अप्लाई कर सकते हैं। मैं भी सोच रहा हूँ अप्लाई करने का, और मैंने शायद अप्लाई किया भी होगा, तो मुझे एक बार मैंडेट चेक करना पड़ेगा, लेकिन यस आप अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा स्टॉक है, शायद लिस्टिंग मिल सकते हैं एस एम स्टॉक के अंदर। उसके अलावा केपीआईटी टेक में मुझे क्वेरी आई थी कि केपीआईटी टेक में क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो केपीआईटी टेक में क्लियर बोला था कि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और स्टॉक में आनी स्टार्ट हो चुकी है। स्टॉक वन वे भाग रहा था, वन वे जा रहा था, वन वे जा रहा था और स्टॉक अभी प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ से और प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो अगर पुल बैक आया तो इसको डेड कैट बाउंस समझेगा, ठीक है, डेड कैट बाउंस समझेगा, क्योंकि स्टॉक में देखो ऊपर क्लियर कट रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है और स्टॉक फॉल करना स्टार्ट कर चुका है, ठीक है। अब यहाँ से स्टॉक हजार जाएगा तो आप शायद पैनिक कर जाओगे, तो थोड़ा केयरफुल लेना, स्टॉक मुझे हजार तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और अगर ये स्टॉक 800 पे आए तो आप सोच सकते हैं, ठीक है, फ्यूचर में नीचे आए तो। और कभी भी कोई भी स्टॉक नीचे आ सकता है, तो ऐसा मत सोचेगा कि नहीं आएगा, आ सकता है, और कोई भी कभी भी स्टॉक ऊपर जा सकते हैं अच्छे लेवल पे, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में केपीआईटी नीचे को लेवल पे आपको फोकस करना चाहिए, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आएगा, कोई डाउट रहता है कमेंट कीजिएगा जरूर। और एक बात याद रखिएगा, मैं आपको बोलता हूँ कि अगर नीचे आएगा तो इसका मीनिंग नहीं है कि स्टॉक कल ही नीचे आएगा। पुल बैक 3-4% भी कर गया तो आप लोग, आप बोलोगे कि भाई सर नेगेटिव है, ठीक है, वो गलत बोल रहा है, ऐसा नहीं है। ये डेड कैट बाउंस होता है, कभी कभी डेड कैट बाउंस यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा। और अगर हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन करके हमारी कम्युनिटी इन्वेस्टर्स की है, ट्रेडर्स की भी है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको सपोर्ट मिलेगा एक दूसरे लोगों का, ठीक है, और आपको मार्केट का व्यू काफी इजी पता चलेगा, काफी इन्वेस्टर्स एक्सपीरियंस होते हैं, तो आपको सपोर्ट मिलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।